और ए के सिंह और आज फिर हम अपने DSSSB NTT special class देखेंगे। और NTT स्पेशल क्लासेस में हम क्या देख रहे हैं, मॉक टेस्ट की सीरीज़ देख रहे हैं, यानी कि मॉक टेस्ट आपके कराए जा रहे हैं। मॉक टेस्ट के बाद आपके प्री यानी कि पी वाई क्यू और प्रैक्टिस टेस्ट कराए जाएंगे और थ्योरी सबसे लास्ट में पढ़ाई जाएगी। क्यों? क्योंकि पी आर टी और एन टी टी दोनों में कहीं ना कहीं आपने सी टेट के फॉर्म में इन सबको पढ़ चुका है, यानी कि tgt और pgt इन दोनों में क्या होता है, सबसे पहले आपको थ्योरी पढ़नी पड़ती है, फिर आपका क्या है पी वाई क्यू, फिर आपका प्रैक्टिस टेस्ट और आपके मॉक टेस्ट, इस तरह से चलता है। यानी कि अपर में इस तरह से चलता है, सेकंड प्राइमरी में इस तरह से आपको कहीं ना कहीं, क्योंकि कहीं ना कहीं इन क्वेश्चनों से आप डील कर चुके हो पहले। तो समय व्यर्थ न करते हुए चलते हैं आज के मॉक टेस्ट के सीरीज की तरफ। और जितने भी आपके मॉक टेस्ट के पीडीएफ हैं वो आपको कहाँ मिलेंगे, वो आपको मिलेंगे टेलीग्राम चैनल पर। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक करना है और शेयर कर देना है अपने दोस्तों को। तो चलिए, आज है आपका मॉक टेस्ट नंबर सेवन। इससे पहले छः के छः आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल चुके हैं, तो आप वहां से जाकर डाउनलोड कर कर उनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो समय व्यर्थ न करते हुए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है आपका, और इस यानी क्वेश्चन के साथ साथ आपको क्या है दस सेकंड का टाइम दिया जाएगा, तो आपकी घड़ी लेके आई जाती है, आप रुकिए थोड़ी। तो पहला क्वेश्चन ये कह रहा है सबटाइजिंग क्या है। तो आपका समय शुरू होता है अब। तो आपको बताना है क्या है ये, वस्तु विशेष का गुण यानी गणना है, या फिर एक तरह से वस्तु वास्तविक वस्तुओं का गणना है, ये अवस्था के बारे में बताता है। तो किसके बारे में बताता है, तो आपका समय हो गया है ख़त्म। तो यह आपके बताता है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वास्तव में ये वस्तुओं की गणना किए किए बिना वस्तुओं के छोटे समूह की मात्रा को प्रारंभ गुण समझाता है। तो क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। औसतन छः वर्ष के बालक की शब्दावली का आकार डैश शब्द का होता है। यानी कि ये क्वेश्चन आपका सी टेट में भी कहीं ना कहीं पूछा गया है, कहीं ना कहीं, और सी टेट से यानी कि पेपर वन में कहीं ना कहीं आपको पता होगा कितने शब्द बोलता है। तो आपका समय शुरू होता है अब। आपको बताना है जो छः वर्ष का बच्चा है, भैया छः वर्ष का बच्चा कहीं ना कहीं जो वर्ड्स होते हैं, जो शब्दों का है, उसके पास कितना एक तरह से भंडारण हो जाता है, तो वो हो जाता है चौदह हज़ार के आसपास। तो यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है, डैश अवलोकन पद्धति है जो समूह के भीतर एक बच्चे को अन्योन क्रियाओं और मित्रता का वितरण देती है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर आपको बताना है। तो आपका समय शुरू होता है, यानी कि समाज होगा, उसका घटक होगा, तो क्या होगा इसका आंसर? देखो, जब बच्चों की बात आ रही है तो कहीं ना कहीं आप किसमें हो या और समूह की बात आ रही है, चलो बच्चों की भी छोड़ दो, आप क्या कर रहे हो समूह के भीतर, यानी कि जहाँ पर भी समूह हो और आपको ऑप्शन में कहीं ना कहीं समाज दिख जाए तो समाज की बात आ रही है, यानी कि समाज के आलेखन की बात हो रही है। याद कर लेना, ये ट्रिक है, समाज यानी समूह, जहाँ पर समाज दिख जाए तो वहाँ समूह होगा, सम, यहाँ जहाँ पर समूह दिख जाए वहाँ पर समाज होगा। तो ये आपका क्वेश्चन का आंसर आपको एक ट्रिक के जरिए बताया जा रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। एक न्यूरो मनोवैज्ञानिक स्थिति है जो आमतौर पर जीवन के पहले तीन वर्षों में दिखाई देती है, जो किसी व्यक्ति से संवाद करने, रिश्ते को समझने और दूसरों के संबंध होने की क्षमता को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करती है और अक्सर असामान्य और पारंपरिक संस्कारों या व्यवहारों से जुड़ी होती है। तो ये आपको बताना है, इतना लंबा क्वेश्चन दे दिया, छोटा सा इसका आंसर है, तो आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। तो इसका क्या होगा? इसका होगा आर्टिज्म विकार, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। बच्चों ने यानी कि पिछले यानी कि ये जो क्वेश्चन था इसमें कहीं ना कहीं बच्चों ने इसका आंसर ये लगाया था, बहुत सारे बच्चों ने, पर ये नहीं है, इसका आंसर पहला ही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। संकेत प्रयोग विज्ञान किससे संबंधित है? तो ये किससे संबंधित है आपको बताना है किससे संबंधित है। तो आपका ये क्वेश्चन एक तरह से ये भी क्वेश्चन कहीं ना कहीं सी टेट में कई बार पूछा गया है और आपकी जो अदर स्टेट का एग्ज़ाम है उसमें भी कहीं ना कहीं पीआरटी के या फिर ntt के एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं आपको देखने के लिए मिला होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा आपका बी, यानी कि तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वार्तालाप और सामाजिक स्थितियों के लिए भाषा का नियम, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए, और जिस भी बच्चे को प्रीवियस ईयर यानी कि प्रीवियस ईयर की सी टेट के प्रीवियस ईयर चाहिए तो वो सिर्फ और सिर्फ निन्यानवे रुपये में, और कहीं ना कहीं जो यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं बच्चे उनके लिए सौ रुपये में मात्र प्रीवियस ईयर रखे गए हैं। तो आपको क्या है, लिंक आपका यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ से जैसे क्लिक करेंगे तो आप लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। प्रेक्षण प्रयोगीकरण, विश्लेषणात्मक क्षमता, अमूर्त और अपसारी चिंतन, संश्लेषण, तार्किक विवेचन आदि के भाग हैं। तो ये किसके भाग है, तो ये आपसे पूछा गया है। और ये कहीं ना कहीं हमने कहाँ पढ़ा है, जब हम किसके बात करते हैं, जब हम एक तरह से अपने विकास की बात करते हैं। विकास में भी कौन से विकास की बात आ, आ जाती है? विकास में भी हम आपके बौद्धिक विकास की बात करते हैं। तो जब भाई विश्लेषण कौन कर सकता है? भाई जो बौद्धिक रूप से सही हो। अमूर्त यानी मूर्त और अमूर्त कौन जान सकता है? जो क्या है बौद्धिक रूप से सही हो। संश्लेषण कौन कर सकता है? सही हो। रीजनिंग कौन कर सकता है? तो जो सही एक बौद्धिक रूप से सही हो। तो इसका आंसर हो जाएगा बौद्धिक विकास होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा किस आयु वर्ग के बच्चों की शिक्षा से संबंधित है? तो किस आयु वर्ग की शिक्षा से संबंधित है तो आपको बताना है। तो ये कौन से आयु वर्ग की शिक्षा से संबंधित है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बताइए, ईसीसी की बात पूछ रहे हैं ना कि क्या नाम। और आपके NTT में आपको पता है आपको पढ़ाना किसे है, यानी कि छः से चौदह वर्ष को नहीं पढ़ाना, छः से ग्यारह वर्ष को नहीं पढ़ाना, तीन वर्ष से कम को नहीं पढ़ाना, छः वर्ष से कम को पढ़ाना है आपको। तो छः वर्ष से कम को पढ़ाना है, यानी कि फर्स्ट क्लास छः वर्ष, पाँच वर्ष और छः वर्ष के आसपास होते हैं, और छः वर्ष से नीचे वालों को ईसीसी को, यानी छः वर्ष से नीचे वाले जो स्टूडेंट हैं जो ईसीसी के दायरे में आते हैं। तो आपको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन सबसे आसान क्वेश्चन था अभी तक का। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। निम्नलिखित में से क्या जल के अघुलनशील है, यानी कि जलन जल में कौन अघुलनशील है उसके बारे में बताया गया है, तो आपको बताना है। और ये क्वेश्चन भी आपका कहीं ना कहीं, ये क्वेश्चन ना DSSSB में जनरल पेपर में पूछा गया था, तो आपको ये भी बताना है कि कहीं ना कहीं इस तरह के क्वेश्चन आपको जनरल पेपर में भी देखने के लिए मिल सकते हैं। तो इसका क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वास। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। डैश में बच्चों के व्यवहार के बारे में और विशिष्ट समय पर बच्चों क्या, यानी बच्चे क्या कर रहे हैं होते हैं उसके बारे में टिप्पणियों का अभिलेखन करना सम्मिलित होता है। तो आपको बताइए क्या, यानी इसका आंसर क्या होगा? भाई टाइम होगा, वर्क होगा, फोटोग्राफी होगा, ज्वाइनिंग होगा, तो क्या हो जाएगा, यानी कि तो इसमें कहीं ना कहीं आपके क्या होता है, यानी कि काल प्रतिदर्शन, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, टाइम के बारे में हो जाएगा। तो टाइम ही कहीं ना कहीं उनके हमें सब चीज़ों के बारे में बताता है। ये टाइम है, ये घड़ी है, तो आपको ये पता होगा कि इस टाइम वीडियो आएगी, या आपका समय है तो आपको पता है इस टाइम हमें पढ़ना है। तो क्या है, टाइम संबंधित चीज़ें हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। डैश में घटित घटनाओं का तथ्यात्मक विवरण सम्मिलित होता है, तो क्या होता है, तो इसका आंसर आपको बताना है। तो आपको बताइए क्या है, आपके सामने दस सेकंड का समय हो गया है, तो आपको बताना है इसका आंसर। यानी कि देखो घटना संबंधित हो तो घटना संबंधित क्या होता है, क्या बनता है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन वृत्तीय अभिलेख, यानी कि अभिलेख आ जाएगा ऑप्शन नंबर वन। यानी कि ग्राफ टाइप की चीज़ें जितनी भी हो जाती हैं वो तथ्य और घटनाओं पर चलती हैं, समय, पास्ट और क्या नाम, ये जब हिस्टोरिकल चीज़ें होती हैं वो सारी पहले नंबर में आ जाएगी। तो इसका आंसर हो गया दस का एक। ये आपके सारे के सारे ऑप्शन दिए गए हैं। जब आप प्रैक्टिस करोगे तो, और एक चीज़ का ध्यान रखना बच्चों कि आप ये सोचो कि डाउनलोड करके रख लें सारे के सारे मॉक टेस्ट, कोई फ़ायदा नहीं है। टेलीग्राम चैनल में आपके सारे के सारे मॉक टेस्ट पड़े रहेंगे, वो कभी भी डिलीट नहीं होंगे, चाहे आज ले लो, चाहे एक साल बाद ले लो, चाहे कभी भी ले लो। क्योंकि भाई वही है ना, अगर जैसे आज डालने में क्या है, डालने में भी उतना टाइम लगता है और हटाने में उससे डबल टाइम लगता है, ढूंढ ढूंढ के हटाना। और वही बात है कि जब जो चीज़ फ्री में है तो फ्री में ही रहेगी उसके लिए। अब, अब ये मान लो कि मैं आज हटा दूं, अगले साल क्या है उस चीज़ को पढ़े फिर दोबारा डालूँ तो उसका कोई फ़ायदा नहीं, और प्रैक्टिस कर लो आप, ठीक है। तो इसलिए आपका वो पड़े रहेंगे, तो आप वहाँ से डाल के प्रैक्टिस करिए, डाउनलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, प्रैक्टिस करो अपना। और अभी जिसके क्या है दस में से कितने आए हैं क्वेश्चन में, चाहे एक आए चाहे दो आए, ज़रूर बताइए आप कमेंट सेक्शन में कि मेरे कितने नंबर आए हैं, ठीक है बच्चों। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें। Thank you.